नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है आपके अपने परिवार S S C Adda twenty four seven पर। मैं हूं शानू रावत, आप हैं मेरे साथ में एक बड़ी इंटरेस्टिंग सी वीडियो पर जो चर्चा करने के लिए, जिसमें कि मेरे दोस्त आज का हमारा टॉपिक रहने वाला है new and most report new and most repeated idioms and phrases. यानी कि मेरे दोस्त आज हम एक बार पुनः जो हमारे मोस्ट रिपीटेड साथ ही साथ जो कुछ updated new idioms and phrases हैं उन पर हम पुनः बात करने वाले हैं। तो बेहद इंटरेस्टिंग सा आज का हमारा सेशन होने वाला है, जिसमें कि हम और आप आज मिल रहे हैं एक रिकॉर्डेड वीडियो के माध्यम से। तो चलो मेरे दोस्तों, करता हूं अपने इस प्यारे से सेशन की शुरुआत। तो जो भी मैं आज आपके सामने ईडियम क्लियर करने जा रहा हूं, इसको मैं दो बार आपको क्लियर करूंगा। एक बार पहले सभी idioms को पढ़ाऊंगा, फिर दोबारा पढ़ाता हुआ आऊंगा। तो जब मैं सेकंड टाइम इसको आपको रिवाइज करा रहा हूं तो तब तक मैं वादा करता हूं आपसे कि आपको याद हो चुके होंगे सभी idioms. तो सेशन पूरा देखना है, तरीके से देखना है, ठीक है बेटा। सीरियस हो जाओ, मात्र दस से पंद्रह मिनट का टाइम लूंगा और गारंटी है कि जो अभी आपके सामने पच्चीस idioms लेकर के आया हूं ये आपको बेटा क्लास के दौरान ही याद हो जाने वाले हैं, ठीक है जी। तो चलो तैयार हो जाओ, तो करते हैं दोस्त क्लास की शुरुआत। और एक क्लास को मतलब अपने इस सेशन को शुरू करने से पहले बता दूं बेटा कि आज विजयदशमी के पावन और आ, पावन अवसर पर, भाई कल हमारी विजयदशमी हो जाने वाली है, तो इसी पावन अवसर पर बेटा जी हमारी अड्डा स्टोर पर सभी महापैक पर या फिर बेटा बैचेस पर डबल वैलिडिटी चले, उन्यासी परसेंट डिस्काउंट भी आपको मिल जाएगा यदि आपने Y seven ninety five discount code use किया तो। तो बेटा डिस्काउंट कोड यूज करके आप आज ही इस ऑफर को अवेल कीजिए और अपनी सफलता को जो है बेटा जी एंश्योर कर लीजिए। चलिए let's get started. जो बेटा सबसे पहला ईडियम आज हम सीखने जा रहे हैं ये है बेटा हमारे सामने, आप देख सकते हैं क्या है दोस्त। सबसे पहला है वर्क अगेंस्ट the clock. अब देखो हमेशा ध्यान रखें ईडियम का मतलब ही क्या है, छिपा हुआ मीनिंग। ईडियम का मतलब ही क्या है बेटा, मीनिंग ही क्या है कि छिपा हुआ मीनिंग है इसके अंदर। तो वर्क अगेंस्ट the clock का मीनिंग होता है बेटा work very hard to complete something within our deadline, work in greater, यानी कि जब आप शीघ्रता से काम करें, जल्दी जल्दी काम करें और आप प्रयास करें कि आप समय से पहले किसी काम को कर लें, तो उसको बोलते हैं बेटा वर्क अगेंस्ट the clock. क्या बोलेंगे मेरे भाई, वर्क अगेंस्ट the clock. बोलो मेरे साथ एक बार, वर्क अगेंस्ट the clock का सीधा सा मीनिंग निकला कि फुर्ती से काम करना। क्या निकलेगा बेटा इसका मीनिंग, फुर्ती से काम करना और समय से पहले काम करने का प्रयास करना, तो उसे क्या बोलेंगे, वर्क अगेंस्ट the clock. बोलो मेरे साथ, वर्क अगेंस्ट the clock, यानी कि भैया फुर्ती से काम करना, समय से पहले काम करने का प्रयास करना। नेक्स्ट नेक्स्ट है बेटा विद ओ the wisp. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये थोड़ा पास पास में होगा मेरे, थोड़ा ये बड़े बड़े से एक तरीके से स्लैश लग गए हैं, no doubt. With o the wisp, इसका सीधा सा मतलब होगा बेटा something that is impossible to get achieve, यानी कोई भी एक तरीके से ऐसे मानो बेटा कोई एक ऐसी कल्पना जो कि अपने आप में अकाल्पनिक होगी या फिर अकाल्पनिक चीजों को मतलब प्राप्त करने की कामना करना, ठीक है ना। तो ऐसी चीजों को बोलते हैं बेटा विद ओ the wisp. क्या बोलेंगे बेटा जी, विद ओ the wisp, with o the wisp, something that is impossible to get, achieve, unreal imagining. समझ रहे हैं, जब आप जो इमेजिनेशन कर रहे हैं वो कैसी हो, आपकी अनरियल इमेजिनेशन हो, तो उसको हम क्या बोलेंगे, with o the wisp. Next next बेटा होल नाइन यार्ड्स, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होगा, मैं इस पर थ्री स्टार बना देता हूं स्टार्टिंग में। होल नाइन यार्ड्स का मतलब होता है बेटा कि जितनी चीजें अवेलेबल हो सकती थी वो सभी की सभी अवेलेबल होना, या फिर उन सभी पर आपका अधिकार होना, या फिर ऐसे बोलो बेटा जितनी ज़्यादा ज़्यादा मैक्सिमम टू मैक्सिमम आपके लिए मतलब फैसिलिटीज़ दी जा सकती थी, अगर वो पूरी फैसिलिटीज़ आपको मिल रही हैं तो उनको बोलते हैं बेटा होल नाइन यार्ड्स। जैसे आपने बोल देखा कि the entirety the entirety of something, किसी भी चीज़ की बहुतायतता, समझ रहे हैं, अच्छी खासी मात्रा है संख्या में कोई चीज़ अगर अवेलेबल है तो उसे बोलेंगे whole nine yards. Next, when pigs fly, when pigs fly, बेटा पिग का मतलब क्या होता है, आप बोलोगे सर सुअर, पिग कहाँ रहते हैं, इस टाइम है, एस टी वाई स्टे, ठीक है। पिग का जो मीट होता है उसे क्या बोलते हैं आप, पोर्क बोलते हैं। क्या बोलते हैं बेटा, पोर्क बोलते हैं। मैंने बोला when pig flies, हाँ पिग्स फ्लाई, जब सुअर उड़ेंगे, यानी कि कोई भी एक ऐसा समय जो कभी सच होने वाला ही नहीं है, यानी कि एक तरीके से बोलूं तो ये भी आप ऐसे बोल सकते हैं कि आपने किसी को समय दिया और समय ऐसा दे दिया कि जो अपने आप में कभी होने वाला ही नहीं है, ठीक है ना। तो when pigs fly यानी कि a time that will never come, एक ऐसा समय जो कभी वापस आना ही नहीं है, या फिर जो कभी आएगा ही नहीं, वापस नहीं मैं कहूँ जो समय कभी होगा ही नहीं, जो कभी सच होने वाला ही नहीं है, उसे क्या बोलते हैं बेटा, when pigs fly, ठीक है, a time that will never come. Next है बेटा वेंट टू the winds, यानी बेटा बंट जाना, बिखर जाना, टूट जाना, वेंट टू the winds, ऐसे मानो हवा के साथ बह गया, उसको तो पता ही नहीं वो गया कहाँ, वो हवा के साथ बह गया, पूरा पूरा प्लान उनका क्या था, हवा के साथ बह गया। तो वेंट टू the winds यानी बेटा डेसिपेटेड, डेसिपेटेड यानी बेटा जी बिखर जाना। Next whoop it up, whoop it up का मतलब होता है बेटा जी जब मतलब आप फुल मस्ती कर रहे हो, शोर मचा मचा करके मस्ती कर रहे हो, स्पेशली अपने दोस्तों के साथ एक ग्रुप में है और ग्रुप में आप जो शोर शराबा करते हो उसे बोलते हैं बेटा वूप it up. क्या बोलोगे बेटा, वूप it up. जैसे देखो आप ऐसा देखो, अक्सर जब हम ग्रुप में तो ये हू करते नहीं करते, हमने बोला हू, तो हम ऊपर मुँह कर कर हू यानी मजे कर रहे हैं पूरे शोर मचा मचा करके, तो उसे क्या बोलेंगे, enjoying in a very noisy way usually in a group, ठीक है बेटा। जब आप बहुत ज़्यादा शोर मचा करके एंजॉय कर रहे हो स्पेशली ग्रुप में, तो उसे बोलेंगे वूप it up, ठीक है। छह के छह idioms याद हो, रिवाइज करो जल्दी से। वर्क अगेंस्ट the clock बेटा यानी कि पूरी एनर्जी से काम करना समय से पहले पूरा करने के लिए, ठीक है ना, पूरे मतलब तेजी से काम करना। विद ओ the wisp यानी कि भैया कोई ऐसी काम ना करना जो सच नहीं हो सकती। होल नाइन यार्ड्स यानी कि संपन्नता होना किसी चीज में। When pigs fly यानी कि पूर्ण रूप से एक अकाल्पनिक बात है जिसकी मतलब सच्चाई से बहुत दूर हो। वेंट टू the winds यानी कि बह जाना, हवा के साथ बिखर जाना। और वूप it up यानी कि बेटा enjoy a very noisy way, enjoy in a very noisy way. Next next है आपके सामने, ये देखिए बेटा जी, नेक्स्ट है आपके सामने बेटा विप्ड the nose. क्या वर्ड है बेटा आपके सामने, whipped the nose. Whipped the nose का मतलब सीधा सीधा चीटेड। जब आप मतलब किसी के नाक के तले भाई बेईमानी कर रहे हैं, तो उसे बोलते हैं बेटा विप्ड the nose. क्या बोलेंगे बेटा? Whip the nose. Next, weal and woe. Weal and woe का मतलब होता है बेटा सुख और दुख, यानी good time and bad times, joys and sorrow, सुख और दुख। जैसे जीवन में एक पार्ट है बेटा, समझ रहे हैं, हमारी लाइफ भी कैसे चलती है, इस तरीके से चल रही होती है। ई सी जी देखिए कभी अपनी, जब आप ई सी जी करोगे यूं मिलेगा, अगर ये लाइन फ्लैट हो गई समझ लो भाई दी एंड हो गया। तो सेम कहानी है बेटा, ये जो अप्स एंड डाउन्स है ना हमारे लाइन में, इन्हीं को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, idioms की लैंग्वेज में बेटा व्हील एंड व्यू। क्या बोलते हैं बेटा? Weal and woe. Wear and tear बेटा सामान्य टूट फूट। भाई आप कोई भी गाड़ी खरीद लीजिए, कुछ भी एक्स वाई जेड आप जो देख लीजिए, हर चीज़ की अपनी एक टूट फूट होती है, मेंटेनेंस कॉस्ट होती है, तो उसको बेटा वियर एंड टीयर बोलते हैं। क्या बोलते हैं बेटा? Wear and tear. Next, wear his heart in his sleeves. Wear his heart in his sleeve. Sleeve जानते हैं कि बाजू, आपने उसमें अपना दिल, यानी कि आप भाई अपनी जो फीलिंग्स है ना उनको बिल्कुल खुल के बयां कर रहे हो। आप कोई मतलब ऐसा नहीं भाई दोगलापन है आपके अंदर, या फिर आप मन में कुछ और रखते हैं और कहते कुछ और, नहीं भाई आप डबल लाइफ नहीं जी रहे, आप सिंगल लाइफ जी रहे हो। तो उसे बेटा ऐसे इंसान को या फिर ऐसी क्रिया करने को जब हम बिल्कुल खुल के अपनी बातें बयां कर दें तो उसे बोलते हैं बेटा wear his heart on his sleeve. Next है बेटा up in airs. Up in airs का मतलब होता है भाई गुस्सा हो जाना और भाई खुल के विरोध करना, समझ रहे हैं, प्रोटेस्टिंग विगरसली अबाउट समथिंग। जब हम खुल के सरेआम विरोध पे उतर आए तो उसे बोलते हैं बेटा, उसे क्या बोलते हैं बेटा? Up in arms. क्या बोलेंगे बेटा जी? Up in arms. ऐसे याद रख लो, हमने अपने हाथों में जो है ना हथियार उठा लिया और हम यूं करें नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, अब गुंडागर्दी नहीं चलेगी, अब ये बदमाशी नहीं चलेगी, हम विरोध करते हैं, समझ रहे हैं। तो इस तरीके से जब बेटा जब अप इन आर्म्स यानी हमने अपने हाथों में हथियार उठा लिए यूं अप इन आर्म्स, तो ये क्या हो गया बेटा? ये अप इन आर्म्स हो गया। क्या हो गया मेरे दोस्त? आपका अप इन आर्म्स हो गया। Next, upset someone's apple cart, यानी किसी की यार अच्छी खासी गाड़ी को तुमने उलेट दिया, कार्ट थी एप्पल्स लेकर के जा रही थी उसके और तुमने उसको उलाट दिया। उलाटने का मतलब है तुमने उसको पलट दिया एक तरीके से बेटा, तो उसको क्या बोलते हैं बेटा जी? टू केस ट्रबल, बिना मतलब समस्या का कारण बनना, बिना मतलब परेशानियां खड़ी कर देने को बोलते हैं बेटा to cause upset someone's apple cart, ठीक है, बिना मतलब की परेशानियां खड़ी करना। नेक्स्ट प्यारे दोस्त हम डिस्कस करने जा रहे हैं vanish into thin air. Vanish into thin air का मतलब होता है बहुत जल्दी से मतलब एक तरीके से गायब हो जाना, समझ रहे, कंप्लीटली अगर कोई चीज गायब हो गई तो उसे बोलते हैं बेटा वैनिश इनटू थिन एयर। ये वैनिश का मतलब होता है बेटा गायब, और बहुत पतली हवा में गायब हो गई, यानी कि भाई पूर्ण रूप से गायब हो गई, अब आपको कुछ नहीं दिख रहा, तो उसे बोलते हैं vanish into thin air. Next, twist someone's arms. Twist someone's arms का ऐसे मान लो बेटा, जैसे मेरा हाथ है, ये मेरा हाथ ऐसे पीछे लिया किसी ने और यूं मरोड़ दिया, यूं बुरी तरह यूं करके यूं मरोड़ रखा कि बता करेगा नहीं करेगा। और जब तुम बुरी तरह किसी का यार हाथ मरोड़ देंगे आप, या फिर आप किसी को बुरी तरीके से प्रताड़ित कर दोगे, तो यानी किसी से जबरन एक तरीके से बेटा कुछ चीज जो है करवाने का प्रयास करना, to force something someone to do something by making it hard for them to refuse, समझ रहे हैं कि भाई जबरन किसी से कोई काम करवाना, उसे क्या बोलते हैं बेटा? ट्विस्ट समवन्स आर्म्स। याद रहेगा भाई, आर्म्स, आर्म्स को मोड़ दिया, किसी के कलाई को यूं मरोड़ दिया आपने, कर काम करेगा नहीं करेगा, तो उसको हम क्या बोलेंगे बेटा? Twist someone's arms. चलिए नेक्स्ट, टुक एक्सेप्शन। क्या वर्ड है बेटा? टुक एक्सेप्शन। तो टुक एक्सेप्शन का मतलब क्या होता है? ऑब्जेक्टेड, विरोध करना, समझ रहे हैं, ऑब्जेक्टेड जो एक तरीके से विरोध का पार्ट है उसे बोलेंगे took exception. Next, to wrangle over an ass shadow, ये भी बहुत अच्छा इडियम है। आपने एक वर्ड सुना होगा to make a mountain of a mole hill, सुना है बेटा? नहीं सुना। To make a mountain of a mole hill यानी कि राई का पहाड़ बनाना, यानी कि बात का बतंगड़ बनाना। एक छोटा सा कोई मुद्दा था, बिना मतलब आप उसे इश्यू बना रहे हैं, तो उसको बेटा क्या बोलते हैं, to wrangle over an ass shadow, यानी कि to quarrel over trifles. Trifles का मतलब होता है नॉर्मल सी कोई बात, मामूली सा मुद्दा, उसे बोलते हैं trifles. Next, to toe the line. To toe the line का मतलब टू फॉलो the lead, यानी कि मेरे भाई फॉलो the rules, जब आप जो मतलब नियमों का पालन करते हुए आगे बढ़ रहे हो उसे बोलते हैं toe the line, to toe the line. Next बेटा आपके सामने सभी वो idioms है जो कि टू टेक से बनते हैं, ठीक है। अभी जो नेक्स्ट पार्ट फोर्थ आएगा उसमें सभी idioms टू टेक वाले ही आगे बढ़ेंगे, अभी लिमिटेड लेकर के आया हूं आपके लिए। फर्स्ट है बेटा टू टेक टू टास्क, यानी कि मेरे भाई punished, get an official reprimand या टू स्कॉल्ड। जब आप किसी को प्रताड़ित कर रहे हो या फिर किसी को दंड मिल रहा है तो दंड मिलने को बोलते हैं बेटा टू टेक टू टास्क। क्या बोलते हैं बेटा मेरे? To take to task. Next, to take to one's heels. To take to one's heels का मतलब होता है भाग जाना, और स्पेशली डर के भाग जाना, समझ रहे हैं। और अगर आपके सामने एक वर्ड देखने को मिला आपको to show a clean pair of heels, to show a clean pair of heels, तो इसका मतलब भी सेम होता है बेटा मेरे टू रन अवे, भाग जाना, ठीक है। To show a clean pair of heels, तो to take to one's heels, ऐसे मान लो तुम डर के अपने जूते उठाए, हील्स उठाए, भाई साहब तुम तो ये गए वो गए वो गए, तो उससे क्या बोलोगे बेटा? To take to one's heels. क्या बोलोगे मेरे भाई? To take to one's heels. Next, to take to heart, यानी भैया किसी बात को दिल पे ले लेना, परेशान होना, गुरुजी मुझे ब्लॉक कर दिया, गुरुजी अब क्या होगा, और भाई रो रहा है बंदा, आंसू आ रहे हैं भाई साहब भर भर के, तो वो क्या है बेटा? To take to heart. उस बंदे ने उस इंसिडेंट को क्या ले लिया? टू टेक टू हार्ट, दिल पे ले लिया। नेक्स्ट नेक्स्ट बेटा to take the bull by the horns, यानी कि बेटा मुसीबत का डट के सामना करना और खुल के सामना करना, तो उसे बोलते हैं बेटा to take the bull by the horns. देखो बुल यानी बेटा कोई बड़ा सा सांड टाइप में था, ठीक है, और उसको हॉर्न्स यानी उसके सींगों की तरफ से जिधर से आ रहा था तुमने सामने से बढ़ गया। जैसा आपने बाहुबली वाली मूवी में देखा होगा कि स्टार्टिंग में क्या होता है कि जो राजा होता है वल्लभ देव, वो एक बड़े बड़े से बुल के साथ लड़ाई लड़ता है, तो वो क्या हो गया बेटा, वो अपने आप में होगा to take the bull by the horns, यानी कि टू हैंडल डिफिकल्टी या फिर to deal with difficulty directly. जब आप बिल्कुल आमना सामना करते हैं तो उससे बोलता है बेटा to take the bull by the horns. Next, to take pains. To take pains का मतलब हो गया बेटा टू मेक एफर्ट्स, यानी प्रयास करना, समझ रहे हैं, प्रयत्न करना, उसे बोलते हैं बेटा टू टेक पेन्स। क्या बोलेंगे मेरे भाई प्रयास करने को? To take pains. To take pains का सीधा सा मतलब क्या होगा बेटा जी? किसी चीज को करने का प्रयास करना। To take one's hats off, अब आप ध्यान रखना बेटा हैट्स ऑफ, आप किसी के लिए हैट्स ऑफ कर रहे हो तो हैट्स ऑफ का मतलब होता है किसी को एडमायर करना, प्रशंसा करना। Extol, exalt, glorify, to hail, kudos, laud, applaud, accolade, एक्लेम, तो वो सभी शब्द किसको रिप्रेजेंट करते हैं बेटा? प्रशंसा करते हैं। तो टू टेक हेड्स ऑफ यानी तुमने अपना हेड्स उतार के वाह यार, जैसे बंदा आया कोई अच्छा सा खिलाड़ी था, उसने बढ़िया सा कुछ अच्छा परफॉर्म किया तो हम क्या करते हैं, वाह यार मजा आ गया दोस्त, प्राउड ऑफ you दोस्त। तो इस तरीके की हमने बात की टू टेक हेड्स ऑफ यानी कि to admire someone, to admire someone, admire बेटा यानी कि प्रशंसा करना, ठीक है जी। आगे मूव कर रहा हूँ, नेक्स्ट वर्ड को देखिएगा। नेक्स्ट वर्ड कह रहा है बेटा टू टेक फ्रेंच लीव, ध्यान रखना टू टेक फ्रेंच लीव का मतलब क्या होता है? टू टेक फ्रेंच लीव का सीधा सा मतलब होता है बेटा जी कि जब भी कभी जब भी कभी आप कहीं से बिना बताए छुट्टी पर चले जाएं तो उसे बोलते हैं बेटा to take French leave. Absenting oneself without permission, जब बिना परमिशन के आप फरार हो ना भाई तो उसे क्या बोलते हैं बेटा? उसे बोलते हैं मेरे दोस्त टू टेक फ्रेंच लीव। और जो ऐसा लड़का होता है, बच्चा होता है, उसे बोलते हैं ट्रॉन्ट। ट्रॉन्ट यानी बेटा आवारा। ऐसे बच्चे को क्या बोलते हैं बेटा जी? आवारा, ठीक है। To take the to take for granted, to take for granted का मतलब क्या होता है? टू एक्सेप्ट और एज्यूम विदाउट क्वेश्चन, यानी बिना सवाल जवाब के अगर आप किसी चीज को हाँ कर दे रहे हो तो उसे क्या बोलते हैं? To take for granted. उसी को मेरे भाई हम क्या बोलने वाले? टू टेक फॉर ग्रांटेड, यानी कि यदि आप बिना सवाल जवाब के किसी चीज को स्वीकार कर रहे हो तो टू टेक फॉर ग्रांटेड क्या हो जाएगा बेटा उसका मीनिंग आपका टू टेक फॉर ग्रांटेड। बात क्लियर हुई? चलो, जैसा कि मैंने आपसे कमिट किया था कि मैं स्टार्टिंग से एक बार फिर से आपको याद करा के क्लास में से याद करा के भेजूंगा, तो आओ बेटा जी फिर से करते हैं दोस्त। वर्क अगेंस्ट the clock यानी कि भैया कठिन परिश्रम करना और समय से पहले कार्य को करने का प्रयास करना। नेक्स्ट विद ओ the wisp यानी कि दोस्त कोई भी मतलब कि डे ड्रीमिंग कह दो, काल्पनिक चीजें, ठीक है ना, हवा हवाई ख्याली पुलाव कह दोगे, ठीक है, unreal imagination. Next whole nine यानी कि जितना संभव था वो सब कुछ आपके पास होना, यानी कि बढ़िया संपन्नता होना, होल नाइन यार्ड्स यानी पूरे नौ गज आपके आपके अपने हाथ में आ गए। नेक्स्ट when pigs flies यानी कि एक ऐसा समय जो कभी आएगा ही नहीं, समझ रहे, एक ऐसा समय जो कभी आएगा ही नहीं, ठीक है। इसी प्रकार से next went to the winds यानी कि मेरे भाई बट जाना, बिखर जाना, बह जाना, टूट करके, तो उसे बोलते हैं डेसिपेटेड यानी बिखर जाना। वूप it up यानी कि भाई फुल मस्ती कर लेना, शोर मचा मचा के हू हू हू, तो वो क्या वूप it up क्या हो गया बेटा आपका वूप it up हो गया, यानी कि पूरी मस्ती कर लेना। नेक्स्ट बेटा जी आपके सामने आया वाइप the nose यानी बिना मतलब मतलब एक तरीके से चीटिंग करना। वाइप the nose का मतलब क्या बेटा जी? चीटिंग करना। व्हील एंड वीओ सुख दुख। वियर एंड टीयर सामान्य टूट फूट। Wear his heart on his sleeves यानी कि अपनी विचारों को खुल के बयां करना। अप इन आर्म्स यानी कि बेटा खुल के विरोध करना। अपसेट समवन्स एप्पल कार्ट यानी बिना मतलब भाई परेशानियां खड़ी कर देना, बिना मतलब की जो परेशानियां खड़ी कर देना। नेक्स्ट बेटा आपके सामने आ गया वैनिश इनटू थिन एयर यानी पूर्ण रूप से गायब हो जाना। और ट्विस्ट समवन्स आर्म्स यानी किसी से जबरन कोई कार्य करवाना। टुक एक्सेप्शन यानी कि भैया विरोध करना। To wrangle over one's shadow यानी राई का पहाड़ बनाना, बिना बात का विरोध खड़ा करना। टू टोई the line यानी कि भैया तुम नियम कायदे कानून को फॉलो करना। इसी के साथ टू टेक the task यानी कि भैया पनिशमेंट होना, पनिश होना, अपने आप में पनिशमेंट मिलना, सजा मिलना।
To take to one's heels, भाग जाना स्पेशली डर के। टू टेक टू हार्ट यानी कि भैया बात को दिल पे लेना, परेशान होना। To take the bull by the horns यानी मुसीबत का डट के सामना करना। टू टेक पेन्स यानी कि भैया प्रयास करना। टू टेक पेन्स, देख रहे हो दुख पा रहे हो यानी कि तुम मेहनत कर रहे हो, तो to take pains. To take one's hats off यानी किसी की प्रशंसा करना। इसी के साथ बेटा जी टू टेक फ्रेंच लीव यानी कि दोस्त बिना बताए छुट्टी पे चले जाना, और ऐसे बंदे को क्या बोलोगे आप, बोलोगे ट्रॉन्ट, आवारा। टू टेक फॉर ग्रांटेड यानी कि भैया बिना सवाल जवाब के किसी चीज को स्वीकार कर लेना। प्यारे दोस्त यही idioms जो आपके हैं इनकी मैं पी डी एफ भी आपको दे दूंगा, ठीक है ना। आप सारे बच्चे बिल्कुल बढ़िया से जो है तैयार रहना। और अगर मेरी ये दोस्त क्लास आपको अच्छी लगी तो सारे बच्चे कमेंट करना I am a winner. बेटा आपको दो मिनट का टाइम लगने वाला है, हर एक बच्चा जो कमेंट करके जाएगा I am a winner, ठीक है जी। हर एक बच्चे को कमेंट करनी है, क्या कमेंट करनी है बेटा मेरे, I am a winner, ठीक है। और क्लास कैसी लगी ये भी सारी बातें आप मुझे बताइएगा। अच्छी लगी तो दोस्त लाइक करना, अपने सभी मित्रों तक शेयर करना। और अब हर दिन आपको रात को नौ बजे यही एक वीडियो रिकॉर्डेड वीडियो के फॉर्मेट में बेटा आपको जो क्लास मिल रही है, ठीक है दोस्तों। हर दिन हमारी शाम को पाँच से छः बजे क्लास भी होने होती है यूट्यूब पर, जो कि बड़ी प्यारी क्लास होती है, आप सभी जानते हैं, आप सभी बच्चे बहुत प्यार भी देते हैं, ठीक है दोस्तों। इसी प्रकार की अमेजिंग इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो, बिंदास पढ़ो, चिल से पढ़ो, ठीक है दोस्त। चलो bye bye, take care, love you all. अपना ध्यान रखना, अपनों का ध्यान रखना, ठीक है जी। जय हिंद दोस्तों।